एक भाई ने मुझा एक बहुत ही अच्छा सवाल पूचा कि हमारे मुबाईल पे यह जो फाइल्स मेनेजर के अंदर एक एंड्रॉइड नम का फाइल होता है यह एंड्रॉइड नम का फाइल अगर हम लोग डिलीट कर दें तो क्या हमारे मुबाईल का जितने भी डेटा में और यह बहुत एक इंट्रेस्टिंग सवाल आपने पूछा है तो आपको बहुत बहुत थैंक्यू तो मुझे लग रहा है कि अभी इंडिया थोड़ा हो रहा है लोग टेक्नोलोजी के बार में इंट्रेस्ट ले रहा है ठीक है तो आज के इस वीडियो में आपको एंड दोस्तों पहले में आपको बता देता हूँ कि इस एंड्रॉइड फाइल का काम क्या है लेकिन उसके पहले में बता रहना चाहता हूँ कि इस एंड्रॉइड फाइल का एक इंट्रेस्टिंग बात वो है दोस्तों कि आपके फोन से जितनी बार चाहे आप इस एंड्रॉइड फाइल को डिलीट कर सकते हैं, लेकिन जब भी आप फोन को रिस्टार्ट करोगे, या कुछ दिर बाद ही, ये Android फाइल बापस आ जाएगा, हाँ दोस्तों, आप डिलीट करके देखना है, जितने बाद आप डिलीट करोगे, उतने बाद ही ये बापस आ जाएगा, लेकिन रु बहुत सारे आपतो, क्या के जब जाएगा, जोब भी डटा, करके रleftते हो, या जो भी फाइल करके रखते हो, या आपके फोन का या डेता है, एपस का जो पाइल सारके पाइल में जमाः होता है, मालो, आप यूट्यूब में एक वीडियो को डाउनलोड आउनलोड़ करके करके रख दिया है तो उस वीडियो को आप ऐफ-लाइन भी देख सकते हो तो यह यूटूब का जो आफ-लाइन वीडियो डाउनलोड करके रखा है आपने वह इसका डेटा है इसका जो फाइल है वह एक छोटा सा फाइल इस एंडरोड फाइल के अंदर कही पर जमा हो जाएगा तो उस फाइल को आप जिलिट कर देते हो तो देखना कि यह जो यूटूब का फाइल होगा डाउनलोड करके रखे हो वह आफ-लाइन नहीं चलेगा फिर से डाउनलोड करने के लिए बोला जाएगा अगर आपने प्रोम ब्राउजर से किसी भी PDF को किसी भी मूवीज को किसी करके रखा है वो सब कुछ दिलिट कर देते हो तो देखना कि आपके फोन से जो डेटा बगड़ा है जो कि हमने डाउनलोड करके रखाता है वो अपने आप डिलिट हो जाएगा या वीडियो है तो प्ले नहीं होगा सौंग है तो प्ले नहीं होगा इस टाइप का होगा यहां पर एक file होका जमा होता है तो यहां पर जो सवाल है उस बंदे का कि यह android file को अगर हम डिलीट कर देते हैं तो क्या हमारे phone का system file डिलीट हो जाएगा तो ऐसा नहीं है दोस्तों आप अगर android file को डिलीट करते होगे तो आपका system file डिलीट नहीं होगा या आपका phone खड़ाब नहीं होगा ठीक है आपका internal storage में अगर आप मतलब यह भी सोच सकते हो कि आपका internal storage क्या खाली हो जाएगा तो इंटनल storage भी आपका खाली नहीं होगा क्योंकि यह कुछी देर बाद android यह फिर से दोबाड़ा आ जाता है ठीक है तो आप समझ गया होंगे कि android files का क्या है और android files डिलीट करने से आपके phone का कोई लुफसार नहीं होने वारा है तो वीडियो को अच्छा रागे सो अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर जरू करना और बीडिजिटल दोस्तों एक दोस्तों वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना कि आप जानते हैं कि यहां पे आपको सब कुछ मिलेगा जो आप धून रहे हों तो चलिए दोस्तों आज से लिक में अगी गुड़वाई एंड टेक केर